सर्वेभ्यो नमः। devvani sanskritam YouTube channel में आप सभी का हार्दिक अभिनंदन है। संस्कृत-शिक्षा भाग 4 की उत्तर पत्रिका की सीरीज में आज हम आपको 24वें अभ्यास के गृह कार्य का मिलान कराएंगे। ठीक है, ये अभ्यास पूरा पढ़ा दिया है, पढ़ाने वाला जो पार्ट है इसके अंदर चतुर शब्द के रूप हैं और क्री धातु का प्रयोग बताया है, षष्ठी का, आ, षष्ठी कहाँ होती है, अनुस्वार संधि है। ठीक है, ये उदाहरण वाक्य ये पढ़ा दिए मैंने। मैं अब डॉक्टर कपिल देव जी ने कुछ गृह कार्य दिया है उसका मिलान कर लीजिएगा, जो मैंने आपको पढ़ाते समय दिया था। संधि करो, श्रमं कुरु, तो अनुस्वार संधि हो जाइए, तो श्रमं कुरु ऐसा हो जाएगा, ये कुरु है, ठीक है, अनुस्वार हो गया। किम चित, किंचित, मातरम वंदे, मातरम वंदे, गुरुम नमति, गुरुम नमति, ठीक है, तो अनुस्वार हो गया सब जगह। चतुर शब्द के पुल्लिंग के स्त्रीलिंग के रूप लिखने हैं, ठीक है, तो ये बहुवचन में ही चलता है। तो पहले पुल्लिंग का मैं बताता हूँ, बता रहा हूँ। चत्वारः चतुरः चतुर्भिः चतुर्भ्यः चतुर्भ्यः चतुर्णाम चतुर्षु, ये तो हो गया पुल्लिंग का। स्त्रीलिंग में चतस्रः चतस्रः चतस्रिभिः चतस्रिभ्यः चतस्रिभ्यः चतस्रीणाम, ठीक है, और चतुर चतस्रिषु, ये सप्तमी बहुवचन, ठीक है। तो ये त्रि और चतुर के आपको आ, वो चतुर चतुर शब्द के पुल्लिंग और स्त्रीलिंग में रूप लिखा दिए। आगे है आपके गृह कार्य का मिलान करिएगा, चलिएगा। संस्कृत बनाओ, गांव से दूर मेरा विद्यालय है, तो ग्रामस्य दूरम मम विद्यालयः अस्ति। गुरु के पास से आ रहा हूँ, गुरोः समीपात् आगच्छामि। पिता के पास जा रहा हूँ, पितुः समीपं गच्छामि। यह अनार मीठा है, इदं दाडिमं मधुरम अस्ति। दाल में नींबू का रस डालो, तो सूपे जम्बीरसम, जम्बीर रसम, सॉरी, जम्बीर रसम निक्षेप। एक गूलर खाओ, एकम उदुम्बरम भक्षय। सहत शहतूत मीठा हो है, तो तूतम मधुरम अस्ति। तूतम बोलते हैं सहतूत को। मेवा बलवर्धक है, या तूतम शब्द आया था इसमें बता देता हूं मैं आपको, ये देख लीजिए। तूतम माने शहतूत, हाँ, मलबरी, मलबरी बोलते हैं इंग्लिश में उसको।
चलिएगा। मेवा बलवर्धक होता है तो शुष्क फलम बलवर्धकम भवति। प्रतिदिन बादाम और किशमिश खाओ। प्रतिदिनम वाता वातादम शुष्क द्राक्षां च भक्षय। मखाने ने मखाने दूध में डालो तो मखाने मखाने दूध में डालो, ठीक है। तो ये ऐसा होगा मखान्नम मखान्नम दुग्धे निक्षिप, दूध तो दूध में डालो, उल्टा लग गया ये, दुग्धे, दुग्ध में मखान को डालो, मखान्नम, तो मखान्नम दुग्धे निक्षिप, मखाने को। तो यहाँ पर आप बहुवचन भी कर सकते हैं, मखान नानी ऐसा भी कर सकते हैं, ठीक है। तो इसमें आया था, इसमें ये मखान्नम, तो मखान नानी भी कह सकते हैं, मखान्नम एक वचन बहुवचन दोनों कर सकते हैं, ठीक है। तो ये कर लीजिएगा, यहाँ पर इसको करेक्शन कर लीजिएगा, मखान्नम दुग्धे ऐसा, ठीक है। चार बालिकाओं को चार कलम दो, तो चतस्रिभ्यः बालिकाभ्यः चतस्रः लेखन्यः देहि। चार छात्रों को चार फल दो, चतुर्भ्यः छात्रेभ्यः चत्वारि फलानि देहि। मैंने यह काम किया, अहम इदम कार्यम अकरवम। तू प्रतिदिन यज्ञ करता है, त्वं प्रतिदिनम यज्ञम करोषि, ठीक है, हो गया। अब है इसके आगे थोड़ा सा गृह कार्य और है, इसको भी देख लेते हैं। इन प्रश्नों के संस्कृत में उत्तर दो, तो इस पाठ के आधार पर मैंने दिए हैं, ठीक है, अभ्यास के आधार पर। प्रतिदिनम किम भक्षय, प्रतिदिन क्या खाओ तुम, और प्रतिदिनम वातादम भक्षय, प्रतिदिन वाता बादाम को खाओ। आप यहाँ कुछ और भी लिख सकते हैं। शुष्क फलम कीदृशम भवति, शुष्क फल जो मेवा कैसे होते हैं, तो शुष्क फलम बलवर्धकम भवति। दाडिमम कीदृशम भवति, अनार कैसा होता है, दाडिमम मधुरम अस्ति, दा कीदृशम अस्ति है, मैं कैसा होता है, तो अनार मीठा होता है। सूपे किम निक्षिप, दाल में क्या डालो, तो सूपे लवणम निक्षिप, दाल में नमक डालो, चीनी तो नहीं डालनी, ठीक है। चलिएगा अंतिम गृह कार्य।
क्री धातु परस्मैपदी के लट और लंग के रूप लिखो। तो लिखे होंगे, मिलान कर लीजिए। लट का फिर लंग का। करोति कुरुताः कुर्वन्ति, करोषि कुरुथः कुरुथ, करोमि कुर्वाः कुर्मः, ठीक है? और ये लंग, अकरोत अकुरुताम अकुर्वन, अकरोहो अकुरुतम अकुरुत, अकरवम अकुर्व अकुर्म, ठीक है? ये आपका चौबीसवें अभ्यास के गृह कार्य का मिलान हो गया। आगे की कक्षा में अब हम कराएँगे आपको पच्चीसवें अभ्यास के गृह कार्य का मिलान। चलिए, सर्वेभ्यो नमः।